Hello everyone, a very good morning. Welcome to Agriculture Adda247. Agriculture Adda247 के इस YouTube channel पर आप सभी लोगों का स्वागत है। तो गाइस आज हम देखने वाले हैं Crop Production. सो जो सी जब CWC JTA का क्लास है, आ, आपने आपको ध्यान होगा कि पहले चल रहा था अलग-अलग सब्जेक्ट्स, बट हमने इसको थोड़ा सा चेंज किया। What we observed is कि Agriculture के अलावा और भी बाकी सब्जेक्ट्स हैं and you guys need it on YouTube. तो जैसे कि zoology, botany, economics, crop production, अब हर एक चीज को हम टर्न बाय टर्न यूट्यूब पे भी कवर करेंगे। जो टाइम है that will remain 11:30, 11:30 बजे का टाइम रहेगा, जहां पर आप लोगों को आना है और इस सेशन को अटेंड करना है। तो फिर चलिए आगे बढ़ते हैं और स्टार्ट करते हैं हम लोग हमारा आज का ये सेशन जो कि Crop Production का सेशन है। देखिए सबसे पहले ना फॉर ऑल दो स्टूडेंट्स जो Agriculture बैकग्राउंड से नहीं है और CWC JTA की तैयारी कर रहे हैं, अगर आप Agriculture बैकग्राउंड से नहीं हो, मतलब अगर आपको Crop Production वगैरह यहां पर नहीं पता है कि क्या है, क्योंकि ऑब्वियसली यहां पर बाकी दूसरे स्ट्रीम्स के स्टूडेंट्स भी एलिजिबल हैं, तो देखो Crop Production या फिर जिसको हम हिंदी में कहते हैं फसल उत्पादन। जब हम फसल उत्पादन की बात करते हैं ना, तो यहां पर मोस्टली हम बात करते हैं अनाज या फिर तिलहन या हमारा आ, क्या कहते हैं ऑयल सीड्स हो गया, ठीक है, आ, या फिर हमारा आ, दलहन हो गया जिसे हम पल्सेस कहते हैं। अनाज में मोस्टली हमारे सीरियल क्रॉप्स, ठीक है, जो कि बेसिकली जैसे कि मेज हो गया, आ, उसके बाद राइस हो गया, व्हीट हो गया, मिलेट क्रॉप हो गया, ठीक है, ये मोस्टली क्रॉप्स होते हैं। इनके अलावा फाइबर क्रॉप्स भी हैं, शुगर क्रॉप्स भी हैं, ठीक है, नारकोटिक क्रॉप्स भी हैं, हॉर्टिकल्चरल क्रॉप्स ऑब्वियसली आपका कंप्लीट हॉर्टिकल्चर अलग से है, तो उसके लिए आपको परेशान होने की जरूरत तो है नहीं। Very good morning Damini, good morning Palak, good morning Pratyush, ठीक है। तो Crop Production अब कल सुबह से, कल सुबह से 10:30 बजे संकल्प का क्लास होता है, उसमें मैं Crop Production के एमसीक्यूज प्रैक्टिस कराने वाला हूं, तो प्लीज उसको अटेंड किया कीजिएगा। कल उसका पहला क्लास होगा Crop Production का। आज मैं यहां पर इंट्रोडक्शन दे देता हूं, आपको बता देता हूं कि आपको किस किस तरह की चीजें पढ़नी है। देखो क्रॉप्स को मैं थोड़ा सा डिवाइड कर देता हूं यहां पर। सबसे पहला है हमारा सीरियल्स, ठीक है ना, क्या है यहां पर सीरियल्स। अब सीरियल्स में ही आपके मेजर सीरियल्स आते हैं, माइनर सीरियल्स आते हैं और उसमें मिलेट्स भी आते हैं, ठीक है। उसके बाद यहां पर आ जाते हैं आपके पल्सेस, उसके बाद आते हैं शुगर क्रॉप्स, उसके बाद यहां पर फाइबर क्रॉप्स, और फिर आ जाता है ऑयल सीड्स, और लास्ट में आता है नारकोटिक क्रॉप्स। क्या आता है? नारकोटिक क्रॉप्स। तो ये मैंने आपको क्लासिफिकेशन दे दिया कि आपको जो पढ़ना है ना वो यहीं से स्टार्ट करना है, that is classification of crops. Crops के क्लासिफिकेशन से हमें स्टार्ट करना है। सीरियल्स की अगर बात करेंगे, इसमें आपके जितने भी मेजर सीरियल्स हैं, जैसे कि पैडी, अब देखो राइस नहीं कहते हैं, पैडी कहते हैं धान को, ठीक है ना, राइस हमारा चावल है। तो यहां पर सबसे पहला आ जाता है आपका पैडी, उसके बाद आ जाता है व्हीट जो कि गेहूं है, उसके बाद आपका आ जाता है मेज। अब ये तीनों ना हमारे मेजर सीरियल क्रॉप्स हैं। माइनर सीरियल क्रॉप्स में ऑब्वियसली यहां पर बार्ले और बाकी मिलेट्स आ जाएंगे, ठीक है ना, जितने भी बाकी और मिलेट्स हैं वो आ जाएंगे। मिलेट्स में दो भाग में डिवाइड कर देते हैं, major millets and minor millets, ठीक है। अब मेजर मिलेट्स की अगर मैं बात करूं, देखो मेजर मिलेट्स में सबसे पहला चीज आपका क्या आता है, सोरगम। सोरगम जिसको हिंदी में ज्वार कहते हैं, बाजरा जिसको इंग्लिश में पर्ल मिलेट कहते हैं, और रागी जिसको इंग्लिश में फिंगर मिलेट कहते हैं, क्योंकि वो जो मिलेट है ना वो फिंगर की तरह दिखता है। मैं जो क्वेश्चंस कराऊंगा मैं आपको यहाँ पर पिक्चर्स भी दिखाऊंगा अगर आप अननोन हो। माइनर में कोडो मिलेट, प्रोसो मिलेट, आपके लिटिल मिलेट, ये सारे छोटे छोटे मिलेट्स आते हैं जो हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इतने इंपॉर्टेंट नहीं है। सीरियल्स में जो क्वेश्चन सबसे ज्यादा पूछे जाते हैं वो इन तीनों पट्टी पोर्शन से पूछे जाते हैं। पल्सेस में अरहर या फिर रेड ग्राम, उसके बाद चिकपी या बंगाल ग्राम मतलब चना, ठीक है, ये दोनों आपके मेजर क्रॉप हैं। इसके अलावा ब्लैक ग्राम उड़द, ग्रीन ग्राम जो कि आपका मूंग होता है, लेंटिल्स जो कि मसूर दाल होता है, किडनी बीन जैसे कि राजमा हो गया। मतलब मैं सारे क्रॉप्स बता रहा हूं, बाकी आपको पढ़ना मोस्टली ये पांच है, ठीक है, और ये दो इसमें सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और उसके बाद पी भी आ जाता है, ठीक है। उसके बाद शुगर क्रॉप्स में देखो दो क्रॉप्स आते हैं, sugar cane, sugar cane and sugar beet. हम शुगर बीट इंडिया में ऑब्वियसली यहाँ पर कमर्शियल पर्पस के लिए ग्रो नहीं किया जाता है, ये टेम्परेट मतलब ठंड वाले कंट्रीज में ग्रो किया जाता है, जबकि शुगर केन जो है ट्रॉपिकल कंट्रीज में ग्रो किया जाता है। तमिलनाडु प्रोडक्टिविटी में आगे है और प्रोडक्शन के केस में यूपी आगे है, ठीक है। साथ ही साथ यहां पर शुगर केन में अगर आप देखोगे तो जो आपका महाराष्ट्र है वो नंबर ऑफ मिल्स में आगे है, ठीक है। Now talking about fibre crops, देखिए कपड़ा पहन रहे हो, आपने भी पहना होगा, मैंने भी पहना है, ठीक है ना। This fibres are of different kind. अगर हम कॉटन की बात करेंगे, cotton is the one of the most widely used fibre crops. इसको किंग ऑफ अप्राइजल फाइबर कहा जाता है, क्योंकि मोस्टली आप अगर सौ रुपए का कपड़ा पहन रहे हो ना, then also that is made from cotton. आप अगर दस हजार रुपए का कपड़ा पहन पहन रहे हो, then that is also made from cotton, right. Next, अब कॉटन के अलावा और क्या क्या चीजें हैं, देखो ये फाइबर हो गया आपका कॉटन। कॉटन के अलावा देयर इज जूट, जो गनी बैग्स बनते हैं जिसमें आप सामान वगैरह भरते हो, जो बोरिया बनते हैं वो आपके जूट में आ गया, ठीक है। कॉटन और जूट के बाद देखो यहां पर कुछ और क्रॉप्स हैं जो कि एक्चुअली दोनों ही साइड में आते हैं।
जैसे कि लीन सीड हो गया, मैं पहले बता ये मेजर क्रॉप्स हैं दो जो आपको एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ना है। ऑयल सीड्स की अगर बात करें, सनफ्लावर, सैफ्लावर, सैफ्लावर को हिंदी में कुसुम कहते हैं, सनफ्लावर को सूर्यमुखी कहते हैं, ठीक है। आ, उसके बाद यहां पर आ, आ गया आपका सोयाबीन। सोयाबीन एक डुअल पर्पस क्रॉप है, पल्स और पल्स के लिए भी यूज होता है और ऑयल के लिए भी यूज होता है। ग्राउंडनट, मस्टर्ड, लीनसीड, सेसमम, ठीक है। अब लीनसीड एक ऐसा क्रॉप है जो कि एक डुअल पर्पस क्रॉप है, मतलब इसमें से ना लाइनन नाम का फाइबर टेक्सटाइल भी बनता है, ठीक है, और साथ ही साथ इसमें से ऑयल भी निकलता है। इसके अलावा फाइबर क्रॉप्स में और जो माइनर क्रॉप्स हैं वो है अगावे, पाइनएप्पल। पाइनएप्पल के पत्ते से फाइबर बनाया जाता है, पर these are not important from the point of view of exams, ठीक है ना, नहीं पूछे जाते हैं, ठीक है, क्योंकि इनके कमर्शियल एप्लीकेशन बहुत कम है, आपने सुना भी नहीं होगा पाइनएप्पल के फाइबर का कभी कुछ बनते हुए, ठीक है। आ, इसके अलावा मेस्ता, भाई मेस्ता ना जूट के जैसा ही होता है, आ, लेकिन इसको ना एक इसका जो यंगर वर्जन होता है या फिर जब ये बहुत ज्यादा छोटा होता है तो इसके इसको एक लीफी वेजिटेबल के रूप में खाया जाता है, ठीक है। तो आ, दोनों का जो है अपना अपना यूज होता है, ठीक है। आ, तो यहां पर आ गया मेस्था, सनहेम्प, ये सारे के सारे आपके स्टेम फाइबर है, मतलब इनके स्टेम से फाइबर बनाया जाता है, कॉटन के सीड से और अगावे और पाइनएप्पल के लीफ से। लीन सीड के भी सीड से बनाया जाता है। लीन सीड बेसिकली फ्लैक्स है, इसको हिंदी में अलसी या तीसी भी कहते हैं, ठीक है। सो नार्कोटिक में हम पढ़ेंगे टोबैको के बारे में। तो जो सुबह का संकल्प का एमसीक्यू क्लास होगा कल 10:30 AM in the morning, उसमें मैं इनके एमसीक्यू स्टार्ट करने वाला हूं, ओके। अब सर कैसे एमसीक्यूज हमें पढ़ के आना है, देखो, सो अगर मैं डिटेल में बताऊं, इनमें ना हर एक में कुछ यूनिक पॉइंट्स हैं जो सबसे इंपॉर्टेंट है। Let's start with paddy. एक बार समझते हैं पैडी में क्या ऐसा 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 कौन सा पॉइंट है सर जो यूनिक है, व्हाट एग्जैक्टली इज यूनिक। देखो पैडी में अगर यूनिक पॉइंट की मैं बात करूं, सबसे पहले पैडी के नंबर ऑफ स्पीशीज कितने हैं, उसमें से कितने स्पीशीज कल्टीवेट किए जाते हैं, ठीक है, कौन सा स्पीशीज हम इंडिया में कल्टीवेट करते हैं। पैडी में जो एशियन राइस है उसमें ना तीन अलग अलग वेराइटीज हैं, जैसे कि जवानिका, जपोनिका, इंडिका। इंडिका को हम इंडिया में कल्टीवेट करते हैं, जिसके चावल बहुत ही लंबे होते हैं, पतले होते हैं और खिले खिले से होते हैं, वो चिपकते नहीं है। जपोनिका का जो राइस है वो कंपैरेटिवली थोड़ा सा छोटा होता है और वो चिपकता है, ठीक है ना, चिपकू चिपकू सा राइस होता है, स्टिकी राइस कहते हैं उसे। जावानिका का जो राइस है वो एक्चुअली वाइल्ड राइस है, वो वो काफी मोटे होते हैं, ठीक है, और जनरली वो जपोनिका के तरह थोड़ा सा दिखते हैं, ठीक है। सो इंडिका का जो प्लांट है ना वो पतले होते हैं और कई बार पतले होने की वजह से, तेज हवा चलने की वजह से लॉजिंग हो जाता है, मतलब गिर जाते हैं। वहीं पे अगर मैं बात करूं आपके जवानिका के बारे में, जवानिका का जो, सॉरी जपोनिका के बारे में, जपोनिका का जो राइस का स्टेम होता है वो काफी स्ट्रांग होता है, जिसकी वजह से वो गिरते नहीं है, इस चीज का ध्यान रखिएगा। हाँ, रस्सी बनाई जाती है, एब्सोल्युटली करेक्ट। तो ये ऐसे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है। पैडी में पडलिंग नाम का एक प्रैक्टिस किया जाता है, जहां पर पहली बार पांच सेंटीमीटर का दस सेंटीमीटर का पानी अप्लाई करके सॉइल को अच्छे तरीके से यहां पर मिलाया जाता है पानी के साथ। उसके बाद पांच पांच सेंटीमीटर का पानी अप्लाई करके दो से तीन बार पडलिंग करते हैं, जिसके वजह से सॉइल का एक हल्का सा लेयर बन जाता है जो पानी को नीचे नहीं जाने देता है, और इसे हम कहते हैं पडलिंग, जो कि पैडी में किया जाता है। ठीक है, पैडी के लिए जो सबसे बेहतरीन नाइट्रोजनस फर्टिलाइजर है वो है आपका क्या चीज, एनीवन? अमोनियम सल्फेट। ठीक है, नाइट्रेट फर्टिलाइजर आपको पैडी में यूज नहीं करना चाहिए, क्योंकि पैडी में ऑक्सीजन की कमी होती है और नाइट्रेट में ऑक्सीजन होता है, ऑक्सीजन अलग हो जाता है और जो नाइट्रोजन है वो हवा में उड़ जाता है, इसलिए कोई भी ऑक्सीजन युक्त फर्टिलाइजर यूज नहीं करना चाहिए। अमोनियम में क्या होता है, एनएच होता है, NH4, तो इसीलिए अमोनिया NH3 या अमोनियम NH4 use करने से फायदा है किसमें, पैडी में। ठीक है, जिंक के डेफिशिएंसी की वजह से खायरा डिजीज होता है। ठीक है, सिलिका डेफिशिएंसी के लिए हम बेसिक स्लैग या कैल्शियम सिलिकेट का यूज करते हैं। इस तरीके के क्वेश्चन आपको ज्यादा पढ़ना है। राइस का इन्फ्लोरेसेंस क्या है, व्हीट का इन्फ्लोरेसेंस क्या है। जैसे मेज के इन्फ्लोरेसेंस की अगर मैं बात करूं, मेज का इन्फ्लोरेसेंस दो टाइप के होते हैं, एक होता है मेल, एक होता है फीमेल। ठीक है, जो मेल इन्फ्लोरेसेंस होता है वो प्लांट के ऊपर होता है जिसे टैसल कहते हैं, और फीमेल इन्फ्लोरेसेंस प्लांट के नीचे होता है जिसको हम साइड में होता है जिसको हम सिल्क कहते हैं। ठीक है, अब अगर आपको एग्जाम में पूछे कि which of the following is critical irrigation stage, इनके सबके क्रिटिकल इरिगेशन स्टेज पता होने चाहिए। इनमें से कौन सा क्रिटिकल इरिगेशन स्टेज है, तो आपका answer generally tasselling and silking होता है। लेकिन क्या करोगे अगर एग्जाम में टैसलिंग एंड सिल्किंग नहीं रहा, अगर टैसलिंग एंड सिल्किंग नहीं रहा तो आपको सिर्फ और सिर्फ टैसलिंग जो, जो है वो लिखना है। क्यों? क्योंकि जो मेल का प्लांट है ना, जो मेल का फ्लावर है वो पहले डेवलप होता है। क्योंकि मेल का फ्लावर पहले डेवलप होता है इसीलिए हमें पहले मेल के फ्लावर के लिए, मेल फ्लावर के लिए आ, पानी चाहिए होता है। And this phenomena is known as protandry. क्या कहते हैं? प्रोटेंड्री कहते हैं। ठीक है, और उसी तरह बाजरा में पहले उसका फीमेल पार्ट डेवलप होता है, इसीलिए उसको प्रोटोगाइनी कहते हैं। ठीक है, तो इस तरह के जो इंपॉर्टेंट और यूनिक पॉइंट्स है, ठीक है, वो इस चीज का ध्यान। CWC डेट कब से आने वाला है मनीष? अभी कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं है, जैसे इंफॉर्मेशन होगा जरूर इन्फॉर्म करेंगे। ठीक है, हाँ absolutely correct Damini. Booting rice होता है, व्हीट के केस में सीआरआई स्टेज होता है। सीआरआई क्या है आपका? क्राउन रूट इनिशिएशन। देखिए जो क्राउन रूट होता है ना वो बेसिकली एक एडवेंटिशियस रूट है जो जो यहां पर आपका प्राइमरी रूट नहीं होता है।
एक आपका प्लांट का प्राइमरी रूट होता है, एक उसके ऊपर निकलता है जहां पर आपका स्टेम और रूट अलग होता है और उसे क्राउन रूट कहते हैं। ये प्लांट को सपोर्ट प्रोवाइड करता है। इसका ये 21 दिन के बाद देखने को मिलता है। जो क्राउन रूट है इसको आप क्लोनल रूट या seminal root, sorry clonal root कह सकते हो, या फिर यहां पर एडवेंटिशियस रूट कह सकते हो, या फिर व्हाइट रूट भी कह सकते हो, ठीक है। तो ये इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है। तो उसी तरह शुगर केन में फॉर्मेटिव स्टेज होता है, ठीक है ना, ओके। पल्सेस में मोस्टली प्री फ्लावरिंग का स्टेज होता है। तो इस तरह से आपको याद रखना। हाँ, ऑयल सीड में इतना जरूरी नहीं है। उसके बाद इन्फ्लोरेसेंस और फ्रूट, जैसे कि मस्टर्ड में जो मस्टर्ड का फ्रूट है इसे सिलिकुआ कहते हैं, ग्राउंडनट में कहते हैं पॉड। क्या कहते हैं भाई? ग्राउंडनट में पॉड कहते हैं। सनफ्लावर में क्या कहते हैं? एकीन कहते हैं। क्या कहते हैं? एकीन कहते हैं। सोयाबीन में क्या कहते हैं? पॉड कहते हैं, ठीक है, ओके। तो इस तरीके के जो चीजें हैं इनको आपको याद रखना है, आ, याद रखना है। लीन सेसमम में क्या कहते हैं? कैप्सूल कहते हैं। क्या कहते हैं? कैप्सूल कहते हैं। सेसमम में एक टर्मिनोलॉजी है डेहिसेंस। अब डेहिसेंस क्या है? जब वो कैप्सूल ओवर मैच्योर हो जाता है तो वो ड्राई होकर फट जाता है, जिसकी वजह से उसके सारे सीड्स बिखर जाते हैं, and that is what we call dehiscence. इस चीज का याद रखिएगा, ठीक है। उसके बाद अगर मैं बात करूं फाइबर क्रॉप्स, फाइबर क्रॉप्स में आपके कॉटन और जूट जैसे क्रॉप्स है। कॉटन की अगर मैं बात करूं तो जो कॉटन का क्रॉप है वो सीड फाइबर है, मतलब उसके सीड से ना यहां पर क्या होता है, जनरली फाइबर निकलता है। सर ऐप पे अवेलेबल जेआरएफ प्लांट साइंस का कोर्स एनफ है क्या सिलेक्शन के लिए? बिल्कुल विकास, हमारी डॉक्टर मीनाक्षी मैम पढ़ा रही हैं तो यार इनफ तो है, ठीक है। आ, जो आपका कॉटन और जूट है फाइबर क्रॉप्स में, ठीक है, सो जो कॉटन का जूट, कॉटन का प्लांट है वो सीड फाइबर का प्लांट है, जबकि जूट जो है एक स्टेम फाइबर प्लांट है, ठीक है। अब कॉटन में और बाकी पल्स क्रॉप में ना एक प्रैक्टिस होता है जिसे हम टॉपिंग कहते हैं। टॉपिंग क्या होता है कि ऊपर से प्लांट को तोड़ दिया जाता है या फिर प्लांट का जो एंड होता है, टर्मिनल एंड होता है, उसे तोड़ दिया जाता है ताकि साइड के ग्रोथ जो है वो ज्यादा से ज्यादा हो, and this is what we call topping, ठीक है। तो इसी तरह जितने भी ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं इनको लेके कल से आपके एमसीक्यू स्टार्ट होंगे मॉर्निंग 10:30 AM पे, ठीक है, ओके। तो आप लोग प्लीज जुड़िएगा, कल हम पैडी से स्टार्ट करेंगे। Let's try to cover as many questions as possible, जितने क्वेश्चंस होंगे उतने क्वेश्चंस कवर करने की कोशिश करेंगे हम, ठीक है। और साथ ही साथ यहां पर अगर मैं बात करूंगा, ये हो गया आपका Crop Production का ओवरव्यू। आप लोग अगर CWC के JTA बैच में एनरोल करना चाहते हैं तो फिर IBPS AFO sorry agriculture Adda 247.com पे जाइए, वहां पे Agriculture चूज कीजिए। Agriculture में यहां पर Central Warehousing Corporation और यहां पर आपको मिलेगा बैच। देखिए एक हमारा अक्टूबर 31 अभी अभी स्टार्ट हुआ है, आप चाहो तो इस बैच में एनरोल कर सकते हो या फिर नवंबर 21 तारीख को जो बैच स्टार्ट होगा आप उसमें भी एनरोल कर सकते हो। किसी भी बैच में एनरोल कर सकते हो आप, फीस दोनों ही जगह सेम होगा। बाय now पे जाइए और यहां पर कोड यूज कीजिए Y291A, अप्लाई कर दीजिए। 2989 का ये बैच है। मोबाइल एप्लीकेशन में आपको ऑलमोस्ट ये 2889 एंड 2850 का ये बैच होगा, 2860। इसमें आपको बैच में क्लासेस मिलेंगे, टेस्ट सीरीज मिलेंगे, सब कुछ कंप्लीट होगा, ठीक है। मैं एक बार आपको दिखा देता हूँ, ये देखिए classes, test series, e book, और आप अगर इसको अभी नए बैच को भी लेते हैं तो इसमें आपको रिकॉर्डेड क्लासेस मिलेंगे, ठीक है। Agriculture के क्लासेस लाइव स्टार्ट होंगे, तो आप लोग जो है एनरोल कर सकते हैं, ठीक है। हाँ, एप्लीकेशन पे भी चल, हाँ ये पायल हो चुका है एप्लीकेशन में, मतलब जो नए बैच है उनके लिए नहीं हुआ है, पुराने बैच वालों के लिए हो चुका है, नए बैच वालों के लिए स्टार्ट होगा बहुत जल्दी। नए बैच वालों के लिए इकोनॉमिक्स, सारे बैच के लिए इकोनॉमिक्स बहुत जल्दी स्टार्ट होगा नवंबर 21 से, नवंबर 21 नहीं, अभी रिसेंटली स्टार्ट होगा, तो जुड़े रहिएगा हमारे साथ agriculture adda247 के यूट्यूब चैनल पर। So this is it guys, ये था आपका cwc का आज का Crop Production का introductory class. Please join me in Sankalp class at 10:30 AM every day, ताकि आप Crop Production के एमसीक्यू ज्यादा से ज्यादा कर पाओ। कल मतलब 7 तारीख से Crop Production के एमसीक्यू स्टार्ट होने वाला है, ठीक है। देखिए यादव जी, आप एनएससी के बैच तो हमारे पास नहीं है, आप क्या कर सकते हो, इफ्को के बैच में एनरोल कर सकते हो, उसमें जो भी चीजें हैं ना that will be more than sufficient for NSC, ठीक है। Thank you so much, take care, bye bye, stay safe. And कोई भी बैच में एनरोल करने के लिए आप Y291A code का यूज कर सकते हो, चाहे वो प्लांट साइंस हो चाहे वो cwc हो। Thank you so much.